हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप boat के साइट या ऐप से मंगाए हुए प्रोडक्ट का टैक्स invoice बड़े ही आसानी से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपको आ जाना है अपने गूगल क्रोम पे और वहाँ सर्च बार में आपको सर्च करना है boat लाइफस्टाइल। दोस्तों, आप केवल boat भी लिख सकते हैं, उससे भी आपका काम चल जाएगा। ये लिखने के बाद आपको सर्च कर देना है। उसके बाद आपके सामने boat की साइट ये खुल के आ जाएगी। आपको क्या करना है, यहाँ प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। तो आपको अपने प्रोफाइल के ऊपर रेड कलर का जो मैसेज वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों, मैं पहले बता दूं आपको, अगर ये आपके में मैसेज वाला ऑप्शन नहीं आता है तो आपको स्क्रॉल डाउन एंड अप करना है, ऊपर नीचे स्क्रीन को करते रहना है जब तक ये मैसेज वाला ऑप्शन नहीं आ जाता है। आने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ डाउनलोड invoice इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपसे ये आपकी ऑर्डर आईडी मांगेगा, तो आपको यहाँ अपनी ऑर्डर आईडी फिल कर देनी है। दोस्तों, ऑर्डर आईडी डालने के बाद आपको सेंड कर देनी है। सेंड करने के बाद ये क्या, ये फिर से वैसा ही आ गया। दोस्तों, अगर नहीं हो रहा है आपका डाउनलोड यहाँ से, अगर ये ऐसा कुछ बार बार आ रहा है तो आपको क्या करना है, आपको रिटर्न एंड रिफ़ंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा ब्लू कलर में, इस पर आपको क्लिक करना है रिफ़ंड, रिटर्न एंड रिफ़ंड पे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, मैनेज योर ऑर्डर कुछ लिख के आएगा, मैनेज योर ऑर्डर। तो अगर ये आपके में नहीं आता है तो आपको क्या करना है, आपको अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ लेफ़्ट में आपको थ्री लाइंस दिख रही होंगी, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ मैनेज योर ऑर्डर वाला ट्रैक योर ऑर्डर के नीचे आपको ऑप्शन दिखने लगेगा। तो आप यहाँ से क्लिक करके आप बड़े ही आसानी से इसको खोल सकते हैं। खोलने के बाद आपको यहाँ नीचे दिख रहा होगा डाउनलोड invoice. दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अपना प्रोडक्ट रिटर्न किया है तो आप यहाँ से डेफिनेटली अपना invoice है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और अदरवाइज़ अगर आपने प्रोडक्ट अपना रिटर्न नहीं किया है, रिटर्न के लिए नहीं डाला है, तो आप अप्रॉक्स अपना वहाँ से भी अपना invoice download कर सकते हैं। तो मैं ये आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप बड़े ही आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, invoice download हो के सामने आ चुका है। तो आप भी इसको बड़े ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.